हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप अच्छे हो। तो गाइस मेरा नाम है समीर खान और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel technical mind support. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं Oppo A15s के अंदर OTG test. तो गाइस इसके लिए हमको एक OTG चाहिए, ठीक है। तो मेरे पास ये एक OTG है, ठीक है। ये आपका जो माइक्रो USB रहता है उसी का OTG है, ठीक है। तो गाइस साथ ही हम टेस्ट करने वाले हैं इसको सैनडिस्क के एक पेन ड्राइव के साथ। तो गाइस वीडियो आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाली है। सिंपल सिंपल से स्टेप्स हैं जिसकी मदद से मैंने आपको बताया है कि आप अपने फ़ोन के अंदर कैसे OTG enable कर सकते हैं। तो चलिए गाइस सबसे पहले हम इसके अंदर हमको अगर कनेक्ट करना है तो पहले हमको अपना जो पेन ड्राइव है उसको हम OTG के साथ कनेक्ट करते हैं, ठीक है। तो चलिए गाइस यहाँ पे हम पहले अपने पेन ड्राइव को OTG के साथ इंसर्ट कर देते हैं। इसके बाद गाइस हमको क्या करना होगा कि हमको अपना फ़ोन के अंदर इसको इंसर्ट करना है, ठीक है। चलिए गाइस हम इसको फ़ोन के अंदर भी इंसर्ट कर देते हैं। तो गाइस इसको मैंने फ़ोन के साथ भी कनेक्ट कर दिया है, बट हमारे यहाँ पे कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह हमको कुछ भी देखने को नहीं मिला। तो वो क्यों देखने को नहीं मिला मैं आपको बताता हूँ। आपको सिंपल सा क्या करना होगा गाइस, आपको सेटिंग्स के अंदर जाना है। इसकी सेटिंग्स के अंदर आने के बाद गाइस यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि आपको थोड़ा नीचे जाना है, ठीक है। और नीचे क्या आपको यहाँ पे सर्च ही कर लेना है OTG, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे आपको OTG search करना है। जैसे गाइस आप OTG search करेंगे तो आपके सामने एक ऑप्शन आएगा OTG connection, जो कि एडिशनल सेटिंग्स के अंदर आपको देखने को मिल जाता है। तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है गाइस। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे ये बोल रहा है OTG connection, इसको आपको अनेबल करना होगा। साथ ही साथ गाइस यहाँ पे आपको ये बता रहा है automatically turn off when not in use for ten minutes. आपका फ़ोन टेन मिनट तक अगर आप OTG use नहीं करते हैं तब आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली जो OTG connection है उसको बंद कर देता है। तो इसको हम यहाँ पे इनेबल कर देते हैं। इनेबल करने के बाद तुरंत से हमारा ये ऑटोमेटिकली हमको ले जाता है इसकी फाइल मैनेजर के अंदर, इसको यहाँ पे अलाउ करना है आपको। तो गाइज़ यहाँ पे आपका ये फ़ोन स्टोरेज वो तो देखने को मिलता ही, साथ ही साथ यहाँ पे आपको OTG भी देखने को मिल जाता है, जो कि twenty seven point three G B अभी आपका स्पेस खाली है इसके अंदर, ठीक है। तो इस पर हम क्लिक करते हैं और यहाँ पे गाइज़ हमारा सिंपल सा जो कि इसके अंदर हम कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, हमारा कुछ भी हो इसके अंदर फोटोज़ वगैरह, तो उनको आप इस प्रकार से एक्सेस करते हैं। तो गाइज़ I hope कि आप समझ गए होंगे कि आपका Oppo A15s के अंदर आपको सपोर्ट देखने को मिलता है OTG connection का। तो गाइज़ I hope कि आपको वीडियो समझ आई होगी या फिर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर गाइज़ आपको वीडियो अच्छी लगी तो हमारे वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। गाइज़ मिलते हैं आपसे फिर किसी अगली और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.